स्तंभ संगठन भारत द्वारा आज 26 जून 2022 को मध्य भारत के सबसे बड़े आशाएं 2022 इस सामाजिक कार्यक्रम का आयोजन nagpur के ब्लेसिंग लॉन सदर में किया गया था। आशाएं 2022 यह एक सामाजिक कार्यक्रम बच्चों के लिए एक मनोरंजन मेला है, जिसमें अनाथ बच्चों और वृद्धाश्रम के निवासियों द्वारा प्रस्तुत खेल, मस्ती, नृत्य प्रदर्शन, गायन प्रदर्शन और मजेदार खेल गतिविधियों का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम में लगभग 400 लोग शामिल हुए थे, जिनमें 150 अनाथ बच्चे और 50 झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले बच्चे शामिल थे। इसका आयोजन कॉलेज के युवा छात्रों और पेशेवरों की एक टीम द्वारा किया गया था, जिसका उद्देश्य दर्शकों के बीच खुशी फैलाना और नागरिकों के बीच एकता को बढ़ावा देना है। स्तंभ संगठन भारत में बाल शिक्षा और वंचित बच्चों के उत्थान के लिए काम करने वाला एक युवा आधारित, युवा संचालित और युवा इच्छुक गैर लाभकारी संगठन है। ऐसी जानकारी स्तंभ संगठन के युवाओं द्वारा दी गई।
स्तंभ संगठन पूरे भारत में काम करने वाला एक युवा संगठन है। ये युवाओं से ही संचालित है और युवा ही इसको आगे बढ़ाते हैं। आशाएं 2022 हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम है, जिसमें हम लोग कोशिश करते हैं वो बच्चे जिनको उनके बचपन की खुशी नहीं मिलती, ऐसे बच्चों को वो खुशी भले ही एक दिन के लिए वापस देने की हम कोशिश करते हैं। आज nagpur में 26 जून को हमारा कार्यक्रम हुआ है और काफ़ी सारी मस्ती हुई है, गेम्स, डांस, म्यूज़िक, अलग-अलग तरीके की हमने मस्ती की है, अच्छा-अच्छा खाना खाया है। बच्चों के लिए कोशिश की है कि एक दिन हम खुशी का दे पाएँ। स्तंभ संगठन मेजरली यानी कि ज़्यादातर काम करता है एजुकेशन के मुद्दे पर, पर हम पैरेलली बहुत सारे और इश्यूज जो सोसाइटी के लिए करेंटली बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे मुद्दों पर भी काम करते हैं।
हम लोग दो अनाथ बच्चों, अनाथ आश्रम से बच्चे लेकर आए हैं। एक पाटनकर स्क्वायर पे एक अनाथ आश्रम है, बॉयज़ हॉस्टल है, और एक कामठी में एक हॉस्टल है जिसमें लड़कियाँ और लड़के दोनों हैं। तो वहाँ से हम लोग परमिशन लेके उनको लेकर आए हैं और एक दिन उनको हम लोग डेडिकेट कर रहे हैं कि जैसे हम लोग बचपन में मेला, मेले में घूमने जाते थे, वैसे ही बच्चे भी घूमने जाएँ और उनको मज़ा आए। हम लोगों ने वेरियस तरीके के गेम्स रखे हैं। सबसे पहले बच्चों के लिए एक डांस रखा था, हम लोगों ने जंपर रखे थे जैसे मेले में जाते हैं। हम लोगों ने उनके लिए बहुत सारे गेम्स रखे थे, बास्केटबॉल, फुटबॉल, ग्लास गिराने वाले गेम्स, वेरियस तरीके, म्यूज़िकल चेयर अभी पीछे चल रहा है, तो ये सारे गेम्स। और अभी मैजिक शो भी हम लोगों ने रखा है और एक पपेट शो भी है यहाँ पे। तो एक बच्चों के लिए पूरे दिन भर का एक जो इवेंट है, जो बच्चों को मेला देना चाह रहे हैं, वो हम लोगों ने रखा है। उद्देश्य खुशी। एक्चुअली हम, हम जैसे खुश होते हैं अलग-अलग तरीक़ों से, बच्चों को खुश होने का मौका नहीं मिलता है। ये बच्चे दो महीने में कभी एक बार जाते हैं किसी इवेंट में और मज़े करते हैं। वैसे ही हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हर साल एक बड़ा इवेंट उनको देने की कोशिश करें, तो ये उसके पीछे का उद्देश्य है।
अभी तक सर ऐसा एक कोई पर्टिकुलर काउंट नहीं है, क्योंकि काउंट हम कर नहीं पाएंगे इतने इवेंट्स किए। और हमारे कोई पहला या एक साल नहीं, हम गए तीन साल से इवेंट्स कर रहे हैं, जैसे tree plantation, blood donation drive, then एम्पावरमेंट, कोविड में हमने near about eight thousand calls receive किए थे, जिसमें से हमने five thousand seven hundred near about हमने कॉल्स में हेल्प किए थे लोगों को। देन उसमें हमने बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड किए थे, जैसे किसी को ब्लड, किसी को बेड्स, किसी को ऑक्सीजन वगैरह। देन अभी अभी जैसे हमारा एक प्रोजेक्ट है जो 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 अभी चालू है करंटली स्तंभ कक्षा, जिसमें क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कोई स्लम किड्स है जो पढ़ नहीं पाते या जिनके कोई एनकरेज नहीं हो पाता, तो सर हम वहाँ जाके every week for Saturday Sunday हम वहाँ पे सर क्लासेस लेते हैं। For example two to three hour classes चलती है उनकी और उन्हें हम गाइड करते हैं। अभी करंटली पूरे इंडिया में तो हमारे 1200 मेंबर्स हैं और पूरे इंडिया में, और डिवाइडेड इफ़ ब्रांच के हिसाब से डिवाइड करते हैं तो सर वो एक काउंट सिक्सटी सेवेंटी के पास जाता है nagpur में, और अदर अदर ब्रांच जैसे पटना, दिल्ली, औरंगाबाद एंड पुणे, हमारे वहाँ सर वन हंड्रेड प्लस काउंट्स है sir, hundred one fifty plus counts है सर।
ज़्यादातर तो हम एजुकेशन पे ही काम करते हैं, बट एजुकेशन के अलावा भी जो पैरेलली मुद्दे चलते रहते हैं, जैसे कोविड, फिर उसके साथ साथ क्लीननेस ड्राइव। तो जैसे हमने पिछले कोविड के पहले एक क्लीननेस ड्राइव ऑर्गेनाइज की थी जिसे कहते थे क्लीन corona, जिसमें nagpur के बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस एक साथ मिलके 300-400 वॉलंटियर्स एक टाइम पे एक, अ, पर्टिकुलर एरिया में सफाई करते थे, स्वच्छता अभियान चलता था उसमें। ऐसे ही हम काफ़ी सारे मुद्दों पे भी और काम करते हैं। एजुकेशन तो हमारा मेन है, तो हम स्तंभ कक्षा ऑर्गेनाइज करते हैं। कई बार जो हम रहते हैं, जब ऑनलाइन क्लास में शिफ्ट हुआ तो हम पढ़ पा रहे थे ऑनलाइन, बट जो अंडर प्रिविलेज बच्चे हैं उन तक ऑनलाइन कक्षा नहीं पहुंची, तो 2-3 साल उन्होंने कुछ भी पढ़ा नहीं। हम अभी कक्षा में देखा हमने बच्चों को, फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को ए बी सी डी नहीं आ रही थी, तो हमने वो उनको सिखाया, उनको वापस उनके उस लेवल पे पहुंचाया जहाँ वो वापस स्कूल ज्वाइन कर।
इसी के साथ स्तंभ संगठन शिक्षा के अलावा संभव महिला सशक्तिकरण, लैंगिक समानता, स्वच्छता आदि जैसे विभिन्न मुद्दों पर भी काम करता है। यह कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय भारत सरकार के साथ एक गैर लाभकारी संगठन के रूप में भी पंजीकृत है। अपने व्यापक और आलोचनात्मक दृष्टिकोण के साथ स्तंभ संगठन भारत सामाजिक विकास की दुनिया में एक नेता के रूप में उभरा है। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।
Studio.